हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को F Y U G P U semester third session बाईस छब्बीस में अगर आप सभी बच्चे पढ़ रहे हैं B A B S C B com अगर आप सभी स्टूडेंट हैं तो आप सभी बच्चों को देखिए आपका ए सी पेपर यानी कि एबिलिटी एनहेंसमेंट कोर्स में हिंदी पढ़ना है, जिसमें हमारा टॉपिक होने वाला है भाषा। भाषा के प्रकार क्या होते हैं, भाषा के जो विविध रूप होते हैं ये हमें बताना है, भाषा की जो कह सकते हैं महत्व है उसके बारे में हम लोग जानेंगे आज के सेशन में। तो अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नहीं हुआ है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार पल पल की हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जब मिलता रहे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram ग्रुप और Facebook page का लिंक है, जहाँ जुड़ जाइए, किसी प्रकार अपडेट आएगा तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा। देखिए सबसे पहले क्या है आपके लिए यहाँ पर बताया गया, पढ़ सकते हैं कि भाषा जो है यहाँ पर हम सामान्यतः भाव की अभिव्यक्ति के लिए क्या करते हैं, प्रयुक्त जो विभिन्न साधनों को क्या कहा जाता है, भाषा कहा जाता है। देखिए हम अपने जो विचार है, अपने भाव जो, इसको प्रयुक्त करने के लिए क्या करते हैं, बहुत प्रकार के साधन इस्तेमाल करते हैं, उसी का नाम यहाँ पर आपको भाषा समझ सकते हैं प्रकार से, ठीक है। यहाँ पर इस अर्थ में पशु पक्षियों की जो बोली है वो भी भाषा के अंतर्गत होती है। मधुमक्खी जो, मधुमक्खी मधु की उपलब्धि की दूरता बताने के लिए सूर्य को केंद्र बनाकर क्या करते हैं, बड़े वृत्त में और निकटता बनाने के लिए छोटे वृत्त में चक्कर काटते हैं। कुत्ते, बिल्ली आदि विभिन्न प्रकार के स्वर निकाल के क्या करते हैं, अपने प्रेम, क्रोध और भय को प्रकट करते हैं। वे केवल सीमित स्थिति में सीमित भाव को परंपरा से सीखकर क्या करते हैं, व्यक्त करते हैं। यानी यहाँ पर आप सही बच्चे समझ सकते हैं, भाषा हमारे पास वह रूप है जिसके सहायता से आप अपने जो भी मन के विचार हैं वो दूसरों के सामने क्या कर सकते हैं, प्रकट कर सकते हैं। आप लिख सकते हैं, बोल सकते हैं, सारे कर सकते हैं। ये तमाम चीज़ यहाँ पर देखिए काउंट होते हैं। अगला पॉइंट यहाँ लिखा हुआ है कि मनुष्य जो है शारीरिक चेष्टे, शारीरिक चेष्टाओं द्वारा ही भाव व्यक्त करता है, हाथ हिलाकर, बुलाकर, मना करके, आंख के इशारे से, ये तमाम जो होते हैं ये भाषा के कह सकते हैं एक प्रकार साधन के रूप में काम करते हैं। पर ये सूक्ष्म और अमूर्त भाव को व्यक्त नहीं कर पाते हैं। इनका भी जो क्षेत्र होता है, बेसिकली जो एरिया होता है वो लिमिटेड यहाँ पर बताया गया है। अगला पॉइंट यहाँ पढ़ने की कोशिश करिएगा कि मनुष्य विभिन्न संकेतों के माध्यम से क्या करता है, अपने भावों को भी क्या करता है, व्यक्त करता है। जैसे दरवाजा खोलने के लिए दरवाजा पर ठक-ठक कर सकता है। अगर आपके घर में कोई गेस्ट आए तो ऑब्वियसली बात है वो आपके बुलाने जगह पहले आपके दरवाजे को पीटा जाएगा। पानी के लिए आप क्या कर सकते हैं, गिलास लाकर भाव प्रकट कर सकते हैं, हाँ मुझे पानी चाहिए, तो घर वाले आपके पानी ला के देंगे। चौराहे पर लाल बत्ती मतलब या फिर आपको रुकने के लिए संकेत दिया, हरी बत्ती मतलब आप जा सकते हैं। इस प्रकार से देखिए संकेतों के रूप में भी आप भाषा का यहाँ पर प्रयोग कर सकते हैं। ये संकेत जो होते हैं वे स्वयं शक्तिमान यहाँ पर नहीं होते हैं, इन पर शक्ति का आरोप किया जाता है। संकेत संदर्भ में शक्ति यहाँ पर प्राप्त करता है। इस दृष्टि से अगर हम देखें तो चौराहे की जो लाल बत्ती होगी और पूजा स्थल में भी लाल बत्ती के अर्थ में देखिए क्या होता है, अंतर होता है। दोनों केस में देखिए अलग अलग होता है। जैसे बस के कंडक्टर की सीटी और जो बच्चा सीटी मारता है, दोनों का देखिए अर्थ यहाँ होता है वो अलग अलग होता है, दोनों अलग लेवल पे काम करते हैं। संकेत दृश्य अथवा जो श्रव्य यानी सुनने वाला, देखिए एक इशारे के द्वारा बताया गया, एक सुनने वाला मीडियम, इसके लिए संकेत दाता और संकेत जो ग्रहीता होता है दोनों का रहना वहां अनिवार्य है। यानी अगर संकेत के बारे में बात की जाए, अगर आप किसी को इशारा करिएगा तो खुद भी आप प्रेजेंट होने चाहिए, सामने वाला भी आपके प्रेजेंट होना चाहिए, उपस्थित होना चाहिए, तभी ये आपका काम होगा।
ये सभी क्या है, भाषा के यहाँ पर गौण रूप होते हैं। इनके माध्यम से सीमित भाषा को क्या किया जाता है, व्यक्त किया जा रहा है। ये संपूर्ण अनिश्चित और अस्पष्ट, क्योंकि इसमें देखिए अगर आप इशारे करिएगा, जरूरी नहीं है कि आपके सामने वाला आपके इशारे को समझ सके, इसीलिए ये पूरे तरह संपूर्ण नहीं होता, अनिश्चित है, अस्पष्ट है। आप इसके विचारों को समझने में थोड़े से असमर्थ हो सकते हैं। जैसे छोटा बच्चे का इशारा जो होता है वो आप समझ नहीं पाएंगे, जबकि वो भी इशारा करता है कि हाँ आपको ये चाहिए, लेकिन आप समझ नहीं पाते। इनके माध्यम से गंभीर और अमृत बातों को अभिव्यक्त नहीं है, यानी कोई सीरियस मैटर है तो आप उसको क्या कर सकते हैं, आ, कह सकते हैं इजहार या फिर अभिव्यक्त जिसे कहा जाता है, वो आप लोगों को नहीं समझा सकते बेसिकली। तो ये यहाँ पर थोड़ा सा लिमिटिंग एरिया तक ये रह जाता है। अगला हमारे पे बताया गया है वागेंद्रिय जी ने उच्चारित जिन ध्वनि संकेतों की सहायता से मनुष्य अपने भावों और विचारों को व्यक्त करता है वही क्या है, वास्तव में भाषा है। तो ये इसका मतलब समझाने का कॉन्टेक्स्ट में समझा दिया कि होता क्या। अब देखिए इसके परिभाषा में जाएं तो यहाँ पर परिभाषा हमारे पास क्या है, हम जिन ध्वनि साधनों का उपयोग करते हैं बेसिकली, आप इशारे करिए, भाव विचार प्रकट करिए, लिख कर करिए, ये तमाम चीज जो होते हैं वो भाषा के अंतर्गत यहाँ पर काउंट किए जाते हैं। यही भाषा का देखिए क्या होता है, यहाँ पर मुख्य रूप होता है। ये बताया गया कि ध्वनि संकेतों की यहाँ पर ध्वनि संकेतों की भाषा के माध्यम से सारे भावों और यहाँ पर विचारों को पूर्णता और स्पष्टता के साथ अभिव्यक्त किया जाता है। यानी भाषा के जितने माध्यम है अपने भाव और विचार से क्या कर सकते हैं, स्पष्ट अभिव्यक्त इसे किया जा सकता है। जो भाषा जो शब्द बेसिकली ये संस्कृत के एक भाषा शब्द से उत्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ होता है व्यक्त वाणी जिसे कहा जाता है, संस्कृत में इसका लिटरेरी मीनिंग होता है। भाषा मनुष्य का ईश्वरीय क्या है, वरदान है। भाषा के कारण ही क्या है, मनुष्य सृष्टि में सर्वश्रेष्ठ जीव है। जैसे हम सभी जानते हैं, आप पेड़ पौधे जीव जंतु, हम सभी पेड़ पौधे अलग कैटेगरी में आ गए, पौधे कैटेगरी में आ गए, ठीक है। लेकिन जानवर और हमें बस यही अंतर है कि हमने बोलना सीख लिया, हमने आपको डेवलप कर लिया, इसलिए हम लोग क्या है, पृथ्वी के ही कह सकते हैं जो सबसे जीव हम लोग बन चुके हैं। अगला यहाँ बताया गया कि वागेंद्रिय ने जो कह सकते हैं असीमित जो ध्वनियां उत्पन्न की जाती है उनमें से कुछ ध्वनियों को कोई भाषा ग्रहण करती है और उन पे एक व्यवस्था का आरोप लगाती है। भाषिक ध्वनियां भाषा व्यवस्था के अंतर्गत आती है, उन्हें उच्चारण करने के लिए निश्चित स्थान और प्रयत्न रहता है। डॉक्टर के सामने मुंह खोलते समय रोगी जब पीड़ा सूचक आ करता है तो वह सामान्य ध्वनि कहलाती है। जब एक भाषा में आ आने का आदेश करता है तब वो उस भाषा की क्या है, भाषिक ध्वनि कहलाती है। यानी देखिए बेसिकली अगर कहा जाए तो आपके मुंह से निकलने वाला हर शब्द आपके अलग अलग एक्सप्रेशन को बताने की कोशिश करता है। अब ये रहा भाषा का परिभाषा। अब इसके हिसाब से लिखना चाहें जो बच्चे सोच सकते हैं भाई हिंदी इंग्लिश में लिखना आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पेपर में आपको इंग्लिश में नहीं लिखना पड़ेगा, हिंदी में लिखना पड़ेगा। तो भाषा क्या है, वाक्य ध्वनि के माध्यम से जो विचार को अभिव्यक्ति है वही हमारी क्या कहलाता है, भाषा कहलाता है। आप अपने हिसाब से आपको जो एग्जाम में परिभाषा लगे, छोटा लगे बड़ा लगे, आप अपने हिसाब से चेंजेस करते रहिए, कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं होने वाला, ठीक है। अब हम लोग बात करें जैसे देखिए अब हम लोग कुछ कुछ हिस्ट्री जान लेते हैं, कुछ कुछ टॉपिक्स जैसे किन्होंने भाषा के बारे में क्या कहा है आपको भी जानना पड़ेगा थोड़ा सा, ठीक है। जैसे क्या है देखिए, विचारों की अभिव्यक्ति के लिए ध्वनि प्रतीकों के रूप को क्या कहा जाता है, भाषा कहा जाता है। ये भी भाषा का परिभाषा हो सकता है। विचार, भावनाएं, इच्छाएं को स्वेच्छा से उत्पन्न प्रतीकों के माध्यम से संप्रेषित करने वाले विशुद्ध मानवीय और यजन पद्धति को हम लोग क्या कहते हैं, भाषा कहा जाता है। ये भी इसका माना है। यानी उच्चारण अपयोग से उत्पन्न जो माध्यम है, प्रतीक प्राथमिकता क्या कहलाते हैं, श्रावणिक यहाँ पर कहलाते हैं। तो ये भी आप लिखना चाहे तो आप लिख सकते हैं। फिर अगला परिभाषा लिख सकते हैं, तो भाषा का साथ यह है कि वो एक मानवीय सक्रियता है, मनुष्य मनुष्य के बीच में पारस्परिक बोध के लिए एक सक्रियता, ताकि वक्ता के मन की बात को वो श्रोता समझ सके, ये इसका मीनिंग हो गया। और भी लिखना चाहे तो लिख सकते हैं, लेकिन देखिए ये कथन जो किसके द्वारा दिया गया पहले जान लीजिए। देखिए यहाँ जैसे नाम लिख दिया गया कि ये जो है Henry Sweet history of language के द्वारा दिया गया, A H Gardiner speech and language हो गया, ये यहाँ पे दिया हुआ है एडवर्ड सेपियर लैंग्वेज के द्वारा दिया गया, ठीक है, ये नाम दिया हुआ है। जो जो इंपॉर्टेंट रहेगा वो मैं आपको करा दूँ, चिंता मत एग्जाम पहले वो कौन कौन इंपॉर्टेंट पॉइंट करना है वो जान दीजिए। जैसे अगला है, भाषा ऐसे परंपरागत चिन्हों की परिभाषा है जिन्हें स्वेच्छा से मनुष्य कभी भी उत्पन्न यहाँ कर सकता है। ये कथन किसके कहा गया, एबिन गॉस के द्वारा देखिए बेसिकली कहा गया है। तो यहाँ से इस प्रकार देखिए किसने क्या कहा, ये तमाम कथन यहाँ पर बता देगा आप सभी बच्चों को। जैसे देख सकते हैं डॉक्टर श्यामा सुनंदा भाषा विज्ञान के बारे में क्या कहते हैं कि मनुष्य मनुष्य के बीच में, मनुष्य मनुष्य के बीच में वस्तुओं के विषय में अपनी इच्छा और मति का आदान प्रदान करने के लिए व्यक्ति ध्वनि संकेतों को जो व्यवहार करता है उसे यहाँ भाषा कहा जाता है। आप सभी बच्चों को इस प्रकार देखा जाए, देखिए हमारे हिंदी लिटरेचर में अगर आपको मालूम होना चाहिए तो आपको वर्ल्ड हिस्ट्री के यहाँ पे कह सकते हैं बाहर के देशों के जो हिंदी की जानकारी है उनका काम तो नहीं होगा, आपको भारत के लोगों को याद रखना है। जैसे आचार्य कामता प्रसाद गुरु जी के द्वारा प्रसाद प्रश्न हिंदी में कहा गया है कि भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने दूसरे विचारों पर क्या करता है, भली भांति प्रकट करता है और दूसरे के विचार आप क्या कहते हैं स्पष्टता प्रकट कर सकता है। इस प्रकार डॉक्टर बाबूराव सकिन्ना के द्वारा यहाँ पर कहा गया है जिन ध्वनि चिन्हों को मनुष्य द्वारा परिसर विचार विनिमय करता है उसको समाष्टि रूप से यहाँ पर भाषा कहा जाता है। अगला आचार्य देवेंद्र नाथ शर्मा जी के भाषा विज्ञान की भूमिका कहा गया है कि जिसकी सहायता से मनुष्य परस्पर विचार विनिमय या सहयोग करता है उसे यादृच्छिक रूढ़ ध्वनि संकेत प्रणाली को कहा जाता है। इस प्रकार देखिए हर प्रकार के लोगों के द्वारा अलग अलग यहाँ पर स्टेटमेंट दिया गया है। तो ये पहले सबसे हमारा जरूरी रहा कि भाषा किसे कहा जाता है। आप पेपर में आप अपने हिसाब से लिख लीजिएगा, लेकिन यहाँ से यहाँ तक देखिए जो कथन लिखे गए हैं किन लोगों के द्वारा क्या कथन दिया, ये आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट सवाल बनता है। तो फिलहाल आज का हमारा ये लेक्चर एसी हिंदी का फर्स्ट लेक्चर है जिसमें मैंने आपको भाषा समझाने की कोशिश की है। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपसे बच्चों को भाषा का महत्व, भाषा के जो विचार विकार कैसे प्रकार होते हैं वो भी आपको बताऊंगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।